ओम शांति। दो युगों तक दुखी होते होते हम आत्मा ने परमा ओम शांति। द्वापर और कलयुग दो युगों तक देह अभिमान में आकर हम आत्माएं दुखी होती गईं और इसी दुख में हमने परमात्मा को पुकारा। संगम पर हमारी सुनवाई होती है। जब दुख हरता सुख करता बाप हम बच्चों के सम्मुख आकर हमारे दुख हरते हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 30 जनवरी 2024 के मधुर महावाक्यों को। सदा योगयुक्त रहने तथा श्रीमत पर चलने की आज्ञा बार बार हर बच्चे को क्यों मिलती है? विनाश के समय स्थिति को एकरस रखने के लिए। मौज में कौन रहते हैं? श्रीमत पर चलने वाले। मौज में रहने वालों की बुद्धि में क्या रहता है? हम पुराना शरीर छोड़ अपने स्वीट होम जाएंगे। मनुष्य किन बातों को नहीं जानते? बाप को शिव जयंती कब होती है? देवी देवताओं का राज्य था। शास्त्रों में जो लिखा है उसका अर्थ, शिव बाबा से क्या मांगना चाहते हैं? पहले पहले स्वर्ग था तो एक धर्म था, दूर देश का रहने वाला, इनका अर्थ वापस भी जाना है या सिर्फ पुनर्जन्म ही लेते रहना है? संगम युग में क्या क्या होता है? हमारी सुनवाई होती, हम ऊंच ते ऊंच बनते, हम बाप से वर्षा लेते, हमें विश्व के आदि मध्य अंत का ज्ञान मिलता, हमारी बुद्धि ऊपर से नीचे तक चक्र लगाती रहती, हम नए संबंध में चलते, हम लक्ष्मी नारायण बनते, हमारी बुद्धि में रोशनी आती। शिव बाबा को याद करने से क्या फायदे होते? पाप कटते, कमाई होती, खाद निकलती, सतोप्रधान बनते। किसको क्या कहा जाता है? देवताओं को श्री, शिव बाबा को श्री श्री, बहिश्त को गार्डन ऑफ अल्लाह, कल्प की आयु को लाखों वर्ष का कहने को घोर अंधियारा, मन और बुद्धि को मनमत से सदा खाली रखने वाले को आज्ञाकारी। Aaj ki Murli के अनुसार सतयुग और कलयुग का कॉन्ट्रास्ट इस प्रकार है। अद्वैत धर्म, द्वैत धर्म, सुख धाम, दुख धाम, सतो प्रधान, तमो प्रधान, सॉल्वेंट, इंसॉल्वेंट, फूलों का बगीचा, कांटों का जंगल। कुछ बातों के लिए बाबा ने कहा ऐसा नहीं है।
आत्मा छोटी बड़ी नहीं होती, ब्राह्मणों की माला नहीं बन सकती, आत्मा का कभी विनाश नहीं होता, ब्राह्मणों को अलंकार नहीं दे सकते, निराकार बाप को अपना शरीर नहीं है, इस सृष्टि चक्र की एंड कभी नहीं होती, सतोप्रधान दुनिया में बाप को कोई याद नहीं करते, सतयुग में ना ये नॉलेज होगी और ना ही शास्त्र होंगे, हमारे सिवाय किसी की बुद्धि में ये बातें नहीं रह सकती, नेचुरल कलामिटीज़ को गॉडली कलामिटीज़ नहीं कहा जाता। हमें किन बातों की धारणा करनी है? स्वदर्शन चक्रधारी बनना है, अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है, बुद्धि हद से निकाल बेहद में रखनी है, सतोप्रधान बनने का पुरुषार्थ करना है, लाइट हाउस बन सबको रास्ता बताना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। बाबा ने हमें लक्ष्य दिया है कि हमें सतोप्रधान बनना है, जिसके लिए अपने इस वैल्यूएबल टाइम को सेवा में लगाना है, स्वदर्शन चक्रधारी बनना है और अपनी बुद्धि को याद में सदा बिजी रखना है। ओम शांति।